भजनलाल सरकार का पूर्ण बजट जुलाई में आने वाला है तयारियां जोरों पर है मन्तन चल रहा है और राजस्तान पत्रिका ने भी आज अंक प्रकाशित हुआ है उसमें सो दिन की कारी योजना एक्सपर्ट के साथ बैठ कर एक कारी योजना तयार किये और मुख्य प्रश्ट पर ये कारी योजना प्रकाशित किये कि हर वर को क्या हर वर के लिए क्या कुछ करना चीए बजट किस तरह से देखते हैं राजस्तान सरकार का पूर्ण बजट पहली बार देखे सीडी सी बात है फरवरी में लेखानुदान आया था चार महीने के लिए और उसके बाद अब पूर्ण बजट आने की तैयरी हो रही है और एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि जुलाई के फर्स्ट या सेकंड वीक में बजट आ सकता है लेकिन ये डिपेंड करता है कि केंडर का बजट कब आता है क्योंकि हमारा आम बजट जो होता है उसी पर राजियों का बजट आधारित होता है कि आम बजट में क्या-क्या सुईधा है, केंदर सरकार या क्या पूरे देश के लिए योजना है या सबसीडी योजना है चलाने की तेहरी करी है और काफी हद तक माना जाए तो राजियों का बजट अब 50-60 फीज़ या 70 फीज़ तक केंदर की योजना उपर ही केंदर रहता है और पूरू में भी रहता है तो देखना सबसे पहली सीज़ तो होगी केंदर की होजना है केंदर क्या नहीं होजना है ला रहा है और क्या नए काम होते हैं हाला कि जो पत्रिका में हम बात करें पूर आईएस अधिकारी हैं रोईत कुमार सिंग हुए एक अर्थशास्त्री हैं येस प्रोफेसर, येस बराला और एक इंफरास्ट्रक्चर विशेशक्या हैं विश्वास जैन तो इनके साथ मिलकर एक कहीं न कहीं ओवरॉल डवल्लप्मेंट के हिसाब से या सौधिन के प्लान के हिसाब से भाजपा का जो प्लान रहा है देखें ये सौधिन का प्लान जो है ये प्रकाशित किया गया है और इसमें आप देख सकते हैं कि हर वर्क को साथ ले जाने की कोशिश की गई है चाहे इसमें महिलाओं की बात की जाए या सामाजिक विकास की बात की जाए या इंफरास्ट्रक्चर डवलोप्मेंट की बात की जाए तो ये काफी मेजर पॉइंट्स हैं शिक्षा हुआ प्रशासन हुआ कानून व्योस्ता हुआ परेटन वाली बात की जा रो इसमें नौ सेक्टर जो हैं वो चुने गए हैं कि विकास के लिए नौ सेक्टर कौन से हो सकते हैं जिसमें आप बात करें विरासाथ परेटन पॉइंट्स हैं या जहां पर की ज़रुत है काम करने की उनको एक साथ एक जुट किया गया है और उसी के आधार पर ये एक तरह से कहते हैं कि ओर रॉल एक स्टोरी या एक सजेशन है सरकार के लिए कि कहां पर क्या हो सकता है पिर बी एक जिम्मेदारी के तहत हम बार बार सरकार को आपके पाठकों के सहारे हम उनको बताते रहते हैं ताकि इन पर काम हो